एक नए टॉपिक से स्टार्ट करते हैं, meaning of shares. Meaning of shares से पहली बात लिखी गई है, the total capital of the company is divided into units of small denomination is called shares. यानी कि फॉर एग्जांपल तौर पे यहाँ पे देखते हैं, किसी कंपनी का कैपिटल है फॉर एग्जांपल 10 लाख, किसी कंपनी का कैपिटल है 10 लाख, बट कंपनी क्या कर रही है, इसको छोटे छोटे पीसेस में डिस्ट्रीब्यूट कर रही है और एक पीस का रेट रखा है उसने 10 रुपीस। टोटल कितने शेयर हो गए? 10 लाख, और एक यूनिट का प्राइस रखा है कंपनी ने 10 रुपीस। कितना हो गया? 1 लाख। 1 लाख शेयर्स हो गए। तो ये हो गया कंपनी का number of shares, total number of shares, और एक शेयर की वैल्यू है 10 रुपये। Is like पूरे कैपिटल को, जो कि 10 लाख की कैपिटल थी, को स्मॉल डिनोमिनेशन में पहले तो डिस्ट्रीब्यूट करो। अभी जो ये वाला एक हिस्सा है इसको क्या बोलते हैं हम? शेयर बोलते हैं। ये भी एक शेयर है, ये एक शेयर है। पूरी कैपिटल, कंपनी के पूरे कैपिटल को स्मॉल डिनोमिनेशन में डिस्ट्रीब्यूट करो और एक जो, एक जो ये पोर्शन हम लेते हैं इसको बोलते हैं शेयर। ठीक है, तो यहाँ पे लिखा है एक जो यूनिट है उसको एक नाम दिया गया शेयर, यानी कि हिस्सा। ठीक है, अब एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे एग्जाम्पल है कि किसी कंपनी की टोटल कैपिटल 50 लैक्स है, उसको डिवाइड किया गया है 5 लाख यूनिट्स में, मतलब कि 50 लाख कैपिटल है रुपीस और इसको डिवाइड किया गया है 5 lakh units of rupees 10। तो ये जो 10 लिखा है ना, ये जो 10 लिखा है, इसी को बोलते हैं each unit of rupees 10 will called a share. मतलब हर यूनिट, यानी कि 5 लाख यूनिट है, इसमें एक यूनिट को उठाएंगे तो हम उसको बोलेंगे ये एक शेयर है कंपनी का जिसकी कीमत 10 रुपए है। ठीक है, यहाँ पे लिखा भी गया है, Thus in the above case the company has 5 lakh shares of rupees 10 each. Share must be numbered so that they may be identified. Shares का नंबर में होना बहुत जरूरी है, तभी तो हम आइडेंटिफाई करेंगे ना कि किसको कितने शेयर्स हमने दिए, जरूरी है। तो नंबर्स में होना शेयर्स का बहुत जरूरी है। आप देखेंगे यहाँ पे ये 50 लाख रुपीज है और ये 5 लाख यूनिट्स है, ये नंबर है, ठीक है। तो शेयर्स हमेशा यूनिट्स में होते हैं, यानी कि नंबर्स में होते हैं, और कैपिटल हमेशा रुपीज में होती है। अभी फिर बताया जा रहा है आपको कि नेचर ऑफ शेयर्स के बारे में, शेयर का नेचर कैसा होता है। The shares of a company are movable property, transferable in the manner provided by the article of association of the company. Shares of a company are treated as goods, वस्तु की तरह इसको ट्रीट करते हैं। Under the Sales of Goods Act 1930, these can be bought, sold, hypothecated and bequeathed. Bequeathed और hypothec, आ, ये है hypothecated. Okay, इसका मतलब क्या होता है आइए समझते हैं। कंपनी के जो शेयर्स होते हैं ना वो मूवेबल प्रॉपर्टी है, मतलब आप इसको मूव कर सकते हो, को लेके आप ट्रांसफर भी कर सकते हो किसी को। कैसे? जैस उस तरीके से जैसे कंपनी के आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में समझाया गया है। हम इसको कंपनी के शेयर्स को हम गुड्स की तरह ट्रीट करते हैं। इसको हम क्या कर सकते हैं, प्लेज कर सकते हैं, और एक तरह से समझिए हम इसको ट्रांसफर कर सकते हैं, यानी कि किसी को दे सकते हैं। प्लेज मतलब होता है गिरवी रखना। शेयर्स को क्या कर सकते हैं अपन, गिरवी भी रख सकते हैं एज अ कोलेटरल सिक्योरिटी, और शेयर को किसी को क्या कर सकते हैं, ट्रांसफर भी कर सकते हैं, यानी कि अपने आने वाले किस, फॉर एग्जांपल किसी के पास कम, किसी कंपनी का 10,000 शेयर्स था, अब वो बंदा क्या किया, अपनी विल में, अपनी वसीयत में वो शेयर्स किसी और के नाम ट्रांसफर कर सकता है, ठीक है, हो गया जहां तक, ठीक है। अभी क्या बताया जा रहा है, काइंड्स ऑफ शेयर्स। शेयर्स कितने तरीके के होते हैं?
Under section 43 of Companies Act the company may issue two types of shares. पहला है प्रेफरेंस शेयर, दूसरा है इक्विटी शेयर्स। दो ही टाइप के शेयर्स इशू होते सकते हैं, पहला है प्रेफरेंस, दूसरा है इक्विटी। प्रेफरेंस शेयर के बारे में बताया जा रहा है, देखिए preference shares are those which carry the following two rights. बस यही है, प्रेफरेंस शेयर के पास दो राइट्स होते हैं। जिन शेयर्स में ये दो राइट है उनको हम प्रेफरेंस, प्रेफरेंस वर्ड का हिंदी मतलब क्या होता है अगर समझाना हो तो प्रेफरेंस वर्ड का मीनिंग क्या है? प्रायोरिटी, हिंदी में बोले तो प्राथमिकता, है ना। आप कहीं जाते हो तो हो सकता है कि जिसका किसी कॉलेज का एंट्रेंस एडमिशन चल रहा है और वहाँ पे जो एडमिशन है वो उसकी प्रायोरिटी है कि आपके बोर्ड्स में कितने मार्क्स आए हैं, किसी के 95% आए उसको आपसे पहले मिलेगा, किसी के 80 आए उसको 90 वाले के बाद मिलेगा। तो प्रायोरिटी सेट करना देना मतलब प्रेफरेंस मिल रही है। क्या प्रेफरेंस मिल रही है? दो ही प्रेफरेंस मिलती है। They have right to receive dividend at a fixed rate before any dividend paid to equity share. Dividend का मतलब क्या होता है? आप लोन लेते हो बैंक से या फिर कंपनी बैंक से लोन लेगी तो क्या देती है बैंक को? इंटरेस्ट, है ना कंपनी। और यहाँ पे बट जब किसी कंपनी किसी को शेयर्स इशू करती है, मतलब शेयर्स इशू किया मतलब क्या, कंपनी का ओनर बन गया, तो ओनर को इंटरेस्ट नहीं देते, क्या देते हैं? प्रॉफिट का हिस्सा। और प्रॉफिट के हिस्से को क्या बोलते हैं यहाँ पे? डिविडेंड, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोला कि दो राइट्स हैं कि कंपनी क्या पहले डिविडेंड किसको देगी? प्रेफरेंस शेयर होल्डर को, इक्विटी शेयर होल्डर को बाद में, पहले प्रेफरेंस वालों को। दूसरा इनके पास राइट है, when the company is wound up they have a right to return the capital before that of equity share. Company बंद हो रही है फॉर एग्जांपल, तो नियम द कंपनी को क्या करना पड़ता है, क्या पैसा लिया तो उसको रिटर्न करेंगे, तो लाइन में दोनों खड़े हो जाएँगे, इक्विटी वाले भी और प्रेफरेंस वाले भी। तो कंपनी पहले किसको बुलाएगी पैसा देने के लिए? कैपिटल रिटर्न करने के लिए। यहां भी किसको प्राथमिकता दी जा रही है? प्रेफरेंस वालों को, मतलब पहले आपका पैसा मिलेगा और कुछ बचेगा तो इक्विटी शेयर वालों का कैपिटल रिटर्न किया जाएगा। कब? जब कंपनी बंद हो रही हो। और जब कंपनी चल रही है, प्रॉफिट्स अर्न कर रही है, तो उसमें भी डिविडेंड जब देना होगा तो कंपनी पहले प्रेफरेंस वालों को डिविडेंड देगी, उसके बाद इक्विटी वालों को डिविडेंड देगी। तो अच्छा, इसके अलावा भी एक चीज है, इसके अलावा भी एक बात बताई जा रही है, in addition to the above the preference may carry some more right such as right to participate in excess profits when a specific dividend has been paid to the equity shares or the right to receive a premium at the time of redemption. तो थोड़ा समझिए, अब इसको अलग तरीके से समझाते हैं। देखिए, आप जब भी प्रेफरेंस शेयर होल्डर के शेयर देखेंगे ना, उसमें ये लिखा रहता है, ध्यान से देखिएगा, परसेंटेज प्रेफरेंस Share ऐसे लिखा रहता है। और आप इक्विटी Share वालों का देखें Share तो उस पर लिखा रहता है इक्विटी। डिफरेंस है ना, यहाँ परसेंटेज का साइन दिख रहा है आपको, वहां नहीं है। और इस परसेंटेज के बाद क्या लिखा रहता है, जनरली एक नंबर लिखा रहता है, आठ परसेंट, दस परसेंट, बारह परसेंट, जो भी हो, जो भी कंपनी डिसाइड करे। इसका मतलब क्या है, समझ में आ रहा है? इसका मतलब क्या है, हर साल कंपनी टेन परसेंट फिक्स रेट से क्या देगी, डिविडेंड देगी। कंपनी में इररिस्पेक्टिव है कि कंपनी में कितना प्रॉफिट हुआ है, लेकिन कंपनी फिक्स रेट से किसको डिविडेंड देगी, प्रेफरेंस वालों को। और इक्विटी वालों को जो बच गया अब किसका है, इक्विटी वालों का है। तो यहां पे ये बताया जा रहा है कि कंपनी में क्या बोलते हैं कि प्रेफरेंस शेयर होल्डर को एक और राइट है कि पार्टिसिपेट करे एक्सेस प्रॉफिट में। मतलब फॉर एग्जांपल, हाइपोथेटिकल, अपने मन से एग्जांपल लिख रहे हैं, कंपनी को प्रॉफिट हुआ दस लाख का, इसमें से प्रेफरेंस वालों को कितना देना था, पी से डिनोट कर रहा हूं, प्रेफरेंस वालों को देना था दो लाख, मिल गया। दस लाख का प्रॉफिट है, दो लाख प्रेफरेंस वालों को दे दिया, कितना बचा, आठ लाख। अभी बचा आठ लाख। आठ लाख किसको मिल गया, इक्विटी वालों को मिल जाएगा। तो प्रेफरेंस वालों को थोड़ा सा इसमें ड-, लगता है कि हमें जब कंपनी इतना अच्छा प्रॉफिट कर रही है तो हमें फिक्स रेट से ही मिला, बट सरप्लस प्रॉफिट तो बहुत ज़्यादा है। या फिर इसको यूं समझ लीजिए कि प्रेफरेंस वालों, इक्विटी वालों को देना था, मान लीजिए देने के बाद भी फॉर एग्जांपल इसको दे दिए आठ लाख, ये सब ठीक है, सेवन लाख, एक लाख फिर भी बच गया। तो प्रेफरेंस वाले क्या बोलते हैं कि जो सरप्लस प्रॉफिट हुआ है आपको उसमें से कुछ हिस्सा हमें भी दे दीजिए। हालांकि आपने हमें दस परसेंट दिया है, लेकिन क्योंकि आप इक्विटी वालों को बहुत ज़्यादा दे रहे हो, हमें दस परसेंट पे ही फिक्स मत कीजिए, जो बच गया उसमें से कुछ हमें भी दे दीजिए। It's like कि बर्थडे पार्टी में केक होता है, तो केक सबने खाया, ये केक खा लिया, फिर भी ये इतना पोर्शन बच गया। तो कुछ लोग क्या बोलते हैं, हालांकि खा चुके हैं, बच गया वो भी लाओ। ये प्रेफरेंस वाले हैं, ठीक है, कहते हैं बच गया क्या करोगे, हमें भी दे दो, या बच गया प्रॉफिट हमें ही बांट दो, ठीक है। और रिडम्पशन के टाइम मतलब रिपेमेंट, रिडम्पशन मतलब क्या होता है, एक वर्ड है रिडम्पशन, इसके बारे में पढ़ेंगे, एक चैप्टर है पूरा, तो बोलते हैं रिटर्न, रिपेमेंट। जब इनकी कैपिटल, प्रेफरेंस वालों की कैपिटल जब उनको लौटाई जाती है तो उनको क्या बोलते हैं, बस कैपिटल नहीं चाहिए, वो क्या बोलते हैं, प्रीमियम भी चाहिए, तब उस पर थोड़ा एक्स्ट्रा पैसा भी चाहिए, ठीक है। क्यों, क्यों एक्स्ट्रा पैसा मांगते हैं वो लोग? क्योंकि पूरे टाइम जब तक उनका पैसा आपके पास था आपकी कंपनी में, आपने उनको क्या दिया, दस परसेंट।
फिक्स दिया ना। और इन्होंने तो, हालांकि इन्होंने लॉस भी झेले। अब इक्विटी वालों का क्या होता है, बचेगा तभी तो मिलेगा, प्रेफरेंस को देने के बाद बचेगा तो मिलेगा। तो ये कहते हैं कि हमें पूरे टाइम फिक्स, फिक्स रेट से मिला है, तो अपने को जब हमारा पैसा रिपेमेंट हो रहा है तो हमें कुछ प्रीमियम भी चाहिए। अभी क्या है, टाइप्स ऑफ प्रेफरेंस Share. अभी प्रेफरेंस Share के बहुत सारे टाइप्स होते हैं, जैसा कि पहला आपको दिख रहा है क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस Share. क्यूमुलेटिव मतलब क्या होता है? Cumulative preference share are those preference share the holder of which are entitled to cover the arrears preference dividend before any dividend is paid on equity. This means that if any year the profit of the company are insufficient. अच्छा, इसको ऐसे समझते हैं, यहाँ पे देखिएगा, यहाँ देखिए, ये हुआ, ठीक है। कंपनी को ये चार साल का डेटा आपको देख रहे हैं, कंपनी को दो हज़ार अठारह में क्या हो गया, फॉर एग्जांपल दो सौ करोड़ का लॉस। दो हज़ार उन्नीस में क्या हुआ, डेढ़ सौ करोड़ का लॉस। ट्वेंटी में दो सौ करोड़ का लॉस। ट्वेंटी ट्वेंटी वन में कंपनी को बेनिफिट हुआ है सीधा five hundred and fifty crore. Preference share holders क्या जो है आपके यहाँ पे, इनको आपको कितना देना था, दस परसेंट देना था आपको। आपने क्या किया, इस साल तो प्रॉफिट नहीं हुआ तो आपने नहीं दिया, इस साल भी प्रॉफिट लॉस हुआ था आपका, आपने नहीं दिया, इस साल भी आपका लॉस हुआ था, आपने नहीं दिया, इस साल लॉस हुआ है आपका, आप उसको डिविडेंड नहीं दे रहे हैं। ट्वेंटी ट्वेंटी वन में बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ है तो आपने क्या बोला कि ट्वेंटी ट्वेंटी वन का जो भी डिविडेंड है दस परसेंट वो तो मिलेगा ही आप लोगों को, प्लस इन तीनों सालों का जो आपका डिविडेंड हो रहा था वो भी आपको क्या मिलेगा, ऐड करके मिलेगा। जो तीन सालों में लॉस हुआ है कंपनी को जिसमें आपने डिविडेंड नहीं दे पाए थे, साल प्रॉफिट हो गया ना, इस साल दीजिए, ठीक है। इसी को बोलते हैं क्यूमुलेटिव। हम्म, तो ये बच जाएगा, इसमें बच गया पैसा इक्विटी शेयर होल्डर को मिलेगा, फिर उन, उनका फिर क्यूमुलेट होगा, फिर अगले साल उनको जोड़ के मिलेगा चार सालों का पैसा। इसका नाम ही है क्यूमुलेटिव। क्यूमुलेटिव मतलब क्या होता है, इकट्ठा करके, तीन साल का इकट्ठा देना पड़ेगा आपको जिस साल प्रॉफिट हो रहा है। इस एग्जाम्पल में तीन साल का आपको जोड़ के आपने चौथे साल में दिया, जिस ईयर में प्रॉफिट होगा उस ईयर में आपको सब जोड़ के देना, ये है क्यूमुलेटिव। तो यही बात यहाँ पे लिखी गई है।
फिर आता है non cumulative. Non cumulative preference share का मतलब क्या होता है? The holder of such shares, the holder of such share get a fixed amount of dividend out of the profit each year. If no dividend is declared in any year due to any reason such as shareholder get nothing or can claim unpaid dividend, का जस्ट ऑपोजिट क्यूमुलेटिव। और इसका नाम क्या है? मतलब अगर किसी साल लॉस हुआ, जैसे इसी एग्जांपल में अगर तीन साल लॉस हुआ तो इसका जोड़ के आप यहाँ पे क्लेम नहीं कर पाओगे, आपको नहीं मिलेगा तीन साल का, ठीक है। आपको बस उसी साल का प्रॉफिट डिविडेंड मिलेगा जिस साल प्रॉफिट हुआ है, हमारे केस में 2021 में। तो बोलते हैं नॉन क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर्स। अच्छा, अभी कहता है पार्टिसिपेटिंग, पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर्स क्या कहता है ये? Such shares addition the fixed preference dividend carry a right to participate in the surplus profit if any after dividend at a stipulated rate has been paid to equity shareholder. Similarly, in the event of winding up after paying back both the preference and equity shareholder, there is still some surplus left. Such shareholder are entitled to receive a predetermined proportion of surplus. यहाँ पे बताया जा रहा है कि पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर होल्डर को क्या बोलते हैं कि इनको फिक्स रेट से डिविडेंड मिलता है, बट कंपनी में कुछ एक्सेस प्रॉफिट हो गया, सरप्लस प्रॉफिट हो गया, तो उनको उसमें भी कुछ हिस्सा दिया जाता है, ठीक है। और नॉन पार्टिसिपेटिंग का मतलब क्या होता है? ओनली फिक्स्ड, मतलब जिनको बस डिविडेंड ही हर साल मिलता है और कोई सरप्लस प्रॉफिट में कोई हिस्सा नहीं होगा, सीधा इसका ऑपोजिट। नाम में ही आगे नॉन लगा है, देखो ध्यान से। अच्छा, अभी क्या है, पॉइंट नंबर ई देखेंगे, रिडीमेबल तो पढ़ते हैं, redeemable preference shares. Such shares are those which will be repaid by the company within a stipulated period in the accordance with the terms issue and the fulfillment of certain condition laid down in the section 55 of the Companies Act 2013. अच्छा, इसको क्या बोलते हैं ना, रिडीम, रिडीमेबल का मतलब क्या होता है? रिपेमेंट। फॉर एग्जाम्पल कोई कंपनी है जो पब्लिक से क्या लेती है, पब्लिक को क्या लेती है वहां से, शेयर्स पब्लिक से लेती है कैपिटल, और पब्लिक को क्या दे रही है, रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर।
कंपनी से क्या लिया? कैपिटल का पैसा, और बदले में क्या दिया? कौन से शेयर्स? प्रेफरेंस शेयर दिए, उसका कौन सा टाइप दे दिया? रिडीमेबल। और ये कंपनी देते वक्त बताती है कि पांच साल के बाद आपको हम आपका पैसा क्या करेंगे, लौटा देंगे, ट्रांसफर कर देंगे, आपको रीपेमेंट कर देंगे आपकी कैपिटल। बस, तो बोलते हैं रिडीमेबल। ठीक है, आप अपना पैसा एक फिक्स्ड टेन्योर के बाद, जो कि कंपनीज एक्ट में लिखा होगा, उसके हिसाब से आपका पैसा उस साल के बाद, उतने ड्यूरेशन के बाद आपको आपका पैसा मिल जाएगा। एक फिर क्या होता है, इरिडीमेबल, मतलब जिसको आप रिडीम, जिसको आप रिडीम नहीं कर पाएंगे। नहीं, म्यूचुअल फंड कंपनीज का कैपिटल नहीं होता है, म्यूचुअल फंड एक अलग कॉन्सेप्ट है। हम्म, यहाँ पे क्या होता है कि एक फिक्स रेट टाइम के लिए पैसा कंपनी आपसे लेती है और उस पर आपको फिक्स रेट से डिविडेंड दे रही है, और आपको भी पता है और कंपनी को भी पता है कि फॉर एग्जाम्पल मन से बोल रहा हूं कि पांच साल बाद इनको पैसा देना है, तो कंपनी उस हिसाब से चलेगी, उनका फिक्स इंटरेस्ट देगी। डिविडेंड प्रेफरेंस शेयर में तो यही बताया ना मैंने कि रेट, रेट क्या है डिविडेंड का, फिक्स है। और उसमें भी जो हम ये वाला टॉपिक पढ़ रहे हैं रिडीमेबल, मतलब आपको पैसा क्या हो जाएगा, कंपनी रिटर्न कर देगी फिक्स टाइम पे। कंपनी ने कहा कि पांच साल तक आपका पैसा रखेंगे, उसके बाद आपका पैसा हम रिटर्न कर देंगे। ठीक है, इरिडीमेबल मतलब क्या हुआ, जस्ट उसका अपोजिट। बोलता है capital which can not be refundable before the winding up, मतलब इसमें जब कंपनी बंद होगी तभी आपका पैसा रिटर्न होगा, ऐसे बीच में नहीं होगा। According to section 55 of Companies Act 2013, no company limited by share shall issue any preference share which is irredeemable or expiry of 20 years from the date of issue. India में क्या नियम है, कोई भी कंपनी, लिमिटेड कंपनी, ऐसे प्रेफरेंस शेयर इशू ही नहीं कर सकती जो कि रिडीमेबल ना हो। इंडिया में अपने स्ट्रिक्ट लॉ है कि आप ऐसी कोई भी कंपनी हो, वो कोई भी ऐसे शेयर्स इशू नहीं करेगी जो कि रिडीम ना हो सके, जिसका पैसा कंपनी रीपे ना करे। इट्स लाइक जब तक कंपनी चलेगी तब तक के लिए पैसा लोगों से उठा लिया, ये इंडिया में अलाउड नहीं है। आपको कौन से शेयर प्रेफरेंस आपको शेयर इशू करने पड़ेंगे, हमेशा रिडीमेबल करने पड़ेंगे।
और उसके बहुत सारे रीजंस हैं, किसी को जरूरत पड़ सकती है पैसे की, है ना, हो सकता है कंपनी कोई फ्रॉडुलेंट एक्टिविटी कर रही हो, उस पैसे से गलत इस्तेमाल कर रही हो और वो लोगों का पैसा रिटर्न भी ना कर रही हो। तो बहुत सारे केसेस को देखते हुए इंडिया में इसको अलाउड नहीं किया गया। एक और है आपके पास convertible preference shares. Holder of these share have a right to get the preference share converted into equity share at their option according to the terms of issue. जैसे कि समझिएगा इस बात को, यहाँ पे है राम और ये है कंपनी। राम को हमेशा से मन था कि इस कंपनी के कौन सा शेयर खरीदे, equity share. But Ram company को पहुँचने में थोड़ा लेट हो गया, इक्विटी शेयर खत्म हो गए। तो राम को कंपनी ने क्या ऑफर दिया कि सर आप ले लो प्रेफरेंस शेयर। राम ने कहा क्या बोलेगा, राम ने कहा क्यों, इक्विटी शेयर तो खत्म हो गए सर, प्रेफरेंस ले लो आप भी अच्छे हैं। राम ने कहा चलो ठीक है, राम ने प्रेफरेंस शेयर खरीद लिए। कंपनी को पता था कि राम किसके लिए आए थे, इक्विटी के लिए आए थे। कंपनी कहती है कि सर एक बात बतानी थी आपको कि आप इन प्रेफरेंस शेयर को अपने पास रखो, मन से एग्जांपल दे रहा हूं, चार साल तक। कितने साल तक सर? चार साल तक आप इस प्रेफरेंस शेयर को अपने पास क्या करो, होल्ड। उसके बाद हमने पूछा, कंपनी ने कहा उसके बाद आपके प्रेफरेंस शेयर को हम किसमें कन्वर्ट कर देंगे, इक्विटी शेयर में। आपके प्रेफरेंस शेयर किसमें कन्वर्ट हो जाएंगे, सीधा इक्विटी शेयर में। ये जो अब प्रेफरेंस शेयर इशू किया गया ना, इसी का नाम है कन्वर्टेबल, जिसको आप कन्वर्ट कर सकते हो एक फिक्स टाइम के बाद। और वो फिक्स टाइम क्या है, depends upon the company. Company बताती है एक साल बाद, दो साल बाद, तीन साल बाद, चार साल बाद कब आपको वो शेयर कन्वर्ट करने का मौका मिलेगा। कन्वर्टेबल। नॉन कन्वर्टेबल मतलब जस्ट इसका ऑपोजिट, आपको एक बार प्रेफरेंस शेयर मिला, आपको इक्विटी शेयर के बदले में एक्सचेंज करके नहीं मिलेगा, आपको हमेशा प्रेफरेंस शेयर ही रखना पड़ेगा। अब बताता है इक्विटी शेयर के बारे में। Equity shares are those share which are paid dividends only when the profit left after the preference shareholder have been paid fixed rate dividend. अच्छा, अभी तक हम क्या पढ़ रहे थे, मैंने आपको बताया अभी तक हम क्या पढ़ रहे थे। यहाँ पे दो तरह के शेयर्स होते हैं, प्रेफरेंस और इक्विटी। प्रेफरेंस में बहुत सारे टाइप्स पढ़ लिए हम लोगों ने। अब किसकी बारी है, इक्विटी शेयर्स की बारी है। हालांकि दोनों में है दोनों शेयर्स ही, प्रेफरेंस शेयर भी एक शेयर है और इक्विटी शेयर तो है ही, दोनों में आप ओनर ही बनते हो, बट दोनों की क्या है, इंटरनल जो स्ट्रक्चर है वो बहुत अलग है कि डिविडेंड कैसे पे करना है, मैनेजमेंट में कैसे उसे, अ, डिसीजन लेने हैं, उनके डिवें-, उनके जो ये शेयर्स है इस पे प्रीपेमेंट कैसे करना है, ये बहुत अलग-अलग है। तो शेयर्स की बात करते हैं। शेयर्स के बारे में क्या बोलता है, ये वैसे शेयर्स हैं, इक्विटी शेयर्स वैसे शेयर्स हैं जिन पे डिविडेंड तो मिलता है, बट कब, प्रेफरेंस शेयर होल्डर को डिविडेंड देने के बाद अगर कुछ बच जाए तो ही उनको मिलता है। ठीक है, इनका कोई फिक्स रेट नहीं होता। क्यों होगा इनका फिक्स रेट? इन्होंने रिस्क लिया है। जो इक्विटी शेयर खरीदते हैं वो क्या करते हैं, रिस्क लेते हैं। हमारा पूरा पैसा है, उसमें प्रॉफिट हुआ तो मिले, लॉस हुआ तो कुछ भी नहीं। In a particular year there no profit और insufficient profit the equity share will receive nothing. जैसा कि आपने पढ़ा है, किसी ईयर में प्रॉफिट ना हो या प्रॉफिट क्या हो, बहुत कम हो, उस साल इनको कुछ नहीं मिलता, इक्विटी शेयर होल्डर को कुछ नहीं मिलता। If the company earns profit, they get higher rate of dividend as regard return of capital. Equity shares capital is returned only when the preference shareholder is returned in full. किसी साल बहुत ज्यादा प्रॉफिट हो गया, प्रेफरेंस वालों को तो फिक्स रेट से मिलेगा, बचा हुआ सारा इन लोगों का होता है, तो इनकी जो गेन होती है वो भी बहुत अच्छी खासी होती है। ठीक है, इक्विटी शेयर होल्डर है voting rights and control the affairs of the company. Equity वालों को ना एक और बेनिफिट होता है, अगर आप ध्यान से देखो तो, कि इनके पास ना वोटिंग करने की राइट होती है। जैसे कि मैंने एग्जांपल दे रहा था अभी आपको कि फॉर एग्जांपल कंपनी, अ, पुणे में कोई प्लांट स्टैब्लिश करना चाहती है, समझते हैं ना प्लांट, और उसको स्टैब्लिश करने में फॉर एग्जांपल 200 करोड़ का खर्चा है, प्लांट को लगाने में 200 करोड़ का खर्चा है। अब ये कंपनी अपने पास से ही देगी, और ये किसका पैसा है, शेयर होल्डर का पैसा है, तो शेयर होल्डर से पूछना तो पड़ेगा ना, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर तो ये डिसीजन शेयर होल्डर से पूछकर ही लेंगे। तो शेयर होल्डर से कैसे पूछा जाता है, जिसके पास इक्विटी शेयर है वही, उन्हीं से पूछा जाएगा और वही वोट करेंगे कि हाँ खरीद सकते हो आप या फिर नहीं खरीद सकते हो। अगर मेजोरिटी शेयर होल्डर ने कह दिया कि नहीं आप मत खरीदो ये प्लांट, मत लगाओ, तो नहीं लगेगा। ठीक है, तो वोटिंग राइट किसके पास होती है, इक्विटी शेयर होल्डर पास। बिल्कुल, अगर उनके पास क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर नहीं है, पीछे सालों का लॉस उनको झेलना पड़ेगा, है ना। मैं है तो दोनों मालिक ही, बट ये प्रेफरेंस वाले ऐसे मालिक हैं जिनको फिक्स रेट से डिविडेंड चाहिए, और ये इक्विटी वाले ऐसे मालिक हैं जिनके पास कोई फिक्स रेट नहीं है, आया तो बहुत, नहीं आया तो कोई बात नहीं, लॉ देखने देना हो, बस नॉर्मल प्रेफरेंस शेयर है किसी के पास, उसको लॉस भी झेलना पड़ेगा। ठीक है।
नहीं, प्राइसेस दोनों के अलग अलग होते हैं। हालांकि इंडिया में प्रेफरेंस शेयर अभी इशू करना बहुत सारी कंपनियों को अलाउड ही नहीं है, इक्विटी हम अलाउड, अलाउड करते हैं अपने इंडिया में खासकर। समझ में आया? अफेयर्स ऑफ द कंपनी मतलब होता है बिजनेस। अफेयर का मतलब क्या होता है? बिजनेस। कंपनी के बिजनेस में क्या करते हैं? वोटिंग के थ्रू कंट्रोल करते हैं। कंपनी के डिसीजन को कंट्रोल करना जरूरी है। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर क्या करेंगे? अपनी मर्जी का डिसीजन ले लेंगे। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो होते हैं इनको कौन अपॉइंट करता है? शेयर होल्डर ही अपॉइंट करते हैं। अब वो share holder, board of director अपनी मर्जी से सारा डिसीजन लेने लगे, बड़े बड़े डिसीजन, तो प्रॉब्लम हो सकती है, वो अपने इंटरेस्ट के लिए डिसीजन ले लेंगे, ये भी एक प्रॉब्लम है। इसको देखने के लिए क्या हुआ गया, वोटिंग राइट बनाई गई थी, ठीक है। और इसमें कौन बैठ सकते हैं? सिर्फ इक्विटी शेयर होल्डर भी बैठ सकते हैं। अच्छा, कुछ डिफरेंस बताया जा रहा है यहाँ पे प्रेफरेंस और इक्विटी में, यहाँ पे बहुत ज्यादा क्लियर हो जाएगा अभी, ध्यान से देखना। डिविडेंड के बेसिस पे क्या डिफरेंस होता है? डिविडेंड के बेसिस पे क्या डिफरेंस हो सकता है? प्रेफरेंस शेयर क्या बोलते हैं? फिक्स रेट पे डिविडेंड मिलता है, पता है हमें, के नाम के आगे परसेंटेज लगा रहता है। इक्विटी वालों को नॉट फिक्स्ड, इनका डिविडेंड का कोई परसेंटेज फिक्स नहीं होता है और ये साल दर साल वेरी करता है depending upon the availability of profit. जितना प्रॉफिट उतना डिविडेंड, प्रॉफिट पे डिपेंड करता है इनका, ठीक है। अरियर्स ऑफ डिविडेंड, अच्छा अरियर्स मतलब क्या होता है? अनपेड। अरियर मतलब अनपेड या फिर ड्यू, मतलब किसी साल डिविडेंड नहीं दे पाए। तो प्रेफरेंस वालों का क्या होता है हिसाब? If dividend is not paid on these shares in any of the year, the arrear of dividend may be accumulated. May be, ध्यान देना, ये वर्ड पे ध्यान दो, मे हो भी सकता है। मान लो किसी साल प्रॉफिट नहीं हुआ, लगातार तीन साल तक प्रॉफिट ही नहीं हो रहा है, तो इनके चौथे साल में जाकर प्रॉफिट हुआ तो तीन सालों का इनका मिला के डिविडेंड देना पड़ सकता है। बट ये सारे, सारे शेयर्स में तो केस नहीं था, किसमें था? क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर वालों के लिए केस था बस, इसलिए वर्ड लिखा है मे, हो भी सकता है और नहीं भी। अगर आपने नॉर्मल प्रेफरेंस शेयर खरीदा है नहीं मिलेगा, लॉस हुआ तो लॉस हुआ। On the other hand equity share वालों की अगर बात करो, equity share dividend can not be accumulated, नहीं मिलेगा, लॉस हुआ कोई डिविडेंड, अगले साल प्रॉफिट हुआ तो पिछले साल को जोड़ के हम नहीं देते, कुछ नहीं मिलेगा। अच्छा, तीसरा बेसिस है preferential right as to the payment of the dividend. किसको पहले डिविडेंड मिलेगा, प्राथमिकता किसको देंगे, प्रेफरेंस किसको देंगे? आपको पता है they have a right to receive dividend before any dividend is paid to equity share holders. Equity वालों से पहले किसको डिविडेंड देने की प्राथमिकता है? प्रेफरेंस वालों को। और यहाँ पे पेमेंट ऑफ डिविडेंड और equity share is made after the payment of preference dividend. Preference वालों को डिविडेंड देने के बाद प्रॉफिट बचे तो इक्विटी वालों को पैसा डिविडेंड देते हैं, ठीक है।
एक और बेसिस है preferential right as to payment of capital. Company जब वाइंड अप हो रही है तो कैपिटल को क्या करते हैं, कंपनीज रीपे करती है। तो कंपनी बंद हो रही है तो लोगों का कैपिटल क्या करेंगे, रिटर्न करते हैं। यहाँ भी प्रेफरेंस वालों को क्या मिलती है, पहले ऑप्शन मिलता है, उनको पहले बेनिफिट होता है कि उनको बोलते हैं कि पहले आप ले लो। They have a right to return of the capital in the case of winding up, मतलब बंद करना, before any capital is return to equity share holder. Equity वालों को कैपिटल रिटर्न करने से पहले प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स की कैपिटल रिटर्न की जाती है, और उसके बाद equity share capital is paid only when preference capital is paid out fully. Preference वालों को पूरा पैसा मिल गया उनका कैपिटल का, तब जाके आप इक्विटी शेयर होल्डर को वालों को बुलाते हो कि आप लोग पैसा अपना कैपिटल ले जाओ। वोटिंग राइट्स की बात करें तो इसके बेसिस पे क्या डिफरेंसेस हो सकते हैं आपकी समझ से? Preference, preference share holder do not have any voting rights. Preference share holder के पास वोटिंग राइट नहीं होती है, वो कंपनी की मीटिंग्स में नहीं बैठ सकते। हालाँकि equity share holder enjoy voting right, equity वालों के पास वोटिंग राइट बिल्कुल होती है। अच्छा, एक और डिफरेंस है, आखिरी है, right to participate in the management. Management में पार्ट लेने, पार्टिसिपेट करने का अधिकार है कि नहीं? They do not have right. Preference वालों को कोई राइट नहीं होता है, प्रेफरेंस वालों को कोई राइट नहीं होता है मैनेजमेंट डिसीजन में इन्वॉल्व होना। है ना, मैंने कोई प्रॉपर्टी, कोई प्लांट सेटअप करना है, ये मैनेजमेंट का डिसीजन है, इसमें कौन पार्टिसिपेट करेगा? सिर्फ और सिर्फ इक्विटी शेयर होल्डर। प्रेफरेंस वालों का कोई उसमें इंटरफेरेंस नहीं चाहिए। They have a full right, equity वालों की बात हो रही है, in the management of the company. Company की मैनेजमेंट में इनका पूरा का पूरा इंटरफेरेंस रहता है, पूरा का पूरा डिस्कशन इन्वॉल्व रहते हैं, ठीक है।